Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो CHALLENGESTOINTERNALSECURITY की नई सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ चैप्टर नंबर 2 का part4 और ये लास्ट पार्ट होने वाला है इस चैप्टर में। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि पार्ट 1, 2 और 3 आप ज़रूर से ज़रूर देख कर आइएगा, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स की मीनिंग है जो आपके लिए ज़रा ज़रूरी है और हो सकता है उन वर्ड्स को मैं आगे यूज़ करूँ और उसकी मीनिंग मैं पहले बता चुकी हूँ। अब देखिए, टाडा और ये पोटा, इन दोनों को ही हमने डिस्कस कर लिया था पार्ट 3 के अंदर। यहाँ पे part4 में हम कंटिन्यू करेंगे कि क्या चेंजेस लाए गए हैं 26/11 के मुंबई अटैक्स के बाद। तो देखिए, एक एक्ट है, एक्ट का नाम है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट। इस एक्ट को अमेंड करा गया और अमेंड करके इसके अंदर कुछ चेंजेस लाए गए 26/11 के बाद, ताकि ये अच्छे तरीके से काम कर सके। अब देखिए, जो ये UAPA इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, इसको बोलते हैं UAPA। और इसमें क्या हुआ, इसको लाया कब गया था? लाया तो ये 1967 में गया था, इनैक्ट तो इसको 1967 में किया गया था और कई सारी दफ़ा इसे अमेंड भी किया गया है, इसमें चेंजेस भी लाए गए हैं 69 में, 72 में, 86 में, 2004 में, 8 में और 12 में। अभी जो रिसेंटली जो हुआ है वो 2019 में हुआ है। 2019 में क्या हुआ था कि भाई इसके अमेंड करा गया था और अब एक इंडिविजुअल को भी अब टेररिस्ट घोषित करे जाने की प्रोविजन इसके अंदर डाल दी गई थी। अब ये बताइए, रिसेंटली ऐसा कौन सा स्टूडेंट था जिसको इस एक्ट के अंदर टेररिस्ट करार करा गया है, घोषित करा गया है? मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए अगर आपके थोड़ी भी न्यूज़ आपको पता है तो। अब देखिए, कई सारी बार इसको अमेंड तो करा गया, लेकिन अगर मैं 2012 में बताऊं तो 2012 में <clears throat> UAPA में आपका इकोनॉमिक ऑफेंसेस को भी ले जाया ले जाया गया। इकोनॉमिक ऑफेंसेस समझते हैं, जैसे कोई आपका क्रेडिट सिक्योरिटी को प्रॉब्लम है, इकोनॉमिक आपका ये फोर्जरी वाला करेंसी वाला हिसाब किताब है, फेक करेंसी, मतलब यहाँ पे जितना भी इकोनॉमिक टर्म में, पैसे के टर्म में अगर कोई ऑफेंस होता है या कंट्री को बर्बाद करने की कोशिश करी जाती है, तो ये जैसे मान लीजिए कि आप बहुत सारे ऐसे हैं कि आपका जैसे कि इकोनॉमिक सिक्योरिटी हर्ट हो रही है, आप जो है वो वेपन्स लेकर आ रहे हो, आप पैसा वगैरह जो है वो इकट्ठा कर रहे हो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के लिए, है ना, आप फेक करेंसी जो है वो कर रहे हो। फेक करेंसी आप जानते हो कि जितनी ज़्यादा फोर्जरी होगी, फेक करेंसी में इन्वॉल्वमेंट होगी, उतना ज़्यादा जो है वो इकोनॉमी हमारी ख़राब होती चली जाएगी, समझ रहे हैं। तो इस इकोनॉमिक ऑफेंस को भी 2012 में इसके अंदर डाल दिया गया था। साथ ही साथ इसने कुछ पावर और दे दी गई थी कोर्ट्स को, न्यायालय को ऐसी पावर दे दी गई थी कि यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि ऐसा हुआ है कि किसी ने ये फेक करेंसी करी है, ठीक है, अब ये फोर्जरी वाला करेंसी वाला हिसाब किताब है जो काउंटरफीट करेंसी है, ये यहाँ पे किसी ने जो है इससे इसके थ्रू यहाँ पे मार्केट में लेकर आया है। तो कोर्ट्स के पास ये हक था कि जितने रुपए की, सपोज करो 50 लाख रुपए की यहाँ पे फेक करेंसी को वो मार्केट में लेकर आया है तो उसकी जो प्रॉपर्टी होगी उसमें से उतना ही पैसा निकालने की कोशिश करी जाएगी जितना इकोनॉमी को हर्ट हुआ है। समझ रहे हैं कि अगर मान लीजिए फोर्जरी से, इस फेक करेंसी से किसी ने पाँच लाख रुपए भी रेस करे हैं तो उसको, उसकी उतनी प्रॉपर्टी, पाँच लाख रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो जब्त कर ली जाएगी। इतनी बात समझ में आई आपको? अब इसमें और भी चीज़ें थी, उसमें इस लॉ के अंदर और क्या डाल दिया गया था कि इसने सेंटर को अलाउ कर दिया था कि आप एक ग्रुप को, ग्रुप है ना, कोई अगर कुछ मेंबर्स का लोग का ग्रुप बना हुआ है और ग्रुप को यहाँ पे हक था कि अब जो है ग्रुप को भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या आप फिर कह सकते हो अनलॉफुल एसोसिएशन, अनलॉफुल समझते हैं जो लीगल नहीं हो, जो लीगल नहीं हो ऐसी एसोसिएशन जो जो मिलके लोग काम कर रहे हैं और वो लीगली लीगल नहीं है तो उसको बोलते हैं अनलॉफुल एसोसिएशन। या फिर ऐसा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कि भाई जो ऑर्गेनाइजेशन है ये ये नॉर्मल काम नहीं कर रही है, ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये टेररिज्म को फैला रही है, ठीक है। तो यहाँ पे इस लॉ ने ये भी अलाउ कर दिया था कि जो सेंटर है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये यहाँ पे डिक्लेयर कर सकती है किसी भी ग्रुप को अनलॉफुल एसोसिएशन या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। और अगर अगर कोई बंदा उसका मेंबर होता है, है ना, अगर कोई ऐसा बंदा है जो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बन जाए तो ये मेंबर बनना क्राइम है, ठीक है, उसकी मेंबरशिप क्राइम हो जाएगी। इतनी बात आपको क्लियरली समझ में आई। आगे बढ़ते हैं, अनलॉफुल एसोसिएशन के बारे में कुछ बात जानते हैं। तो देखिए इसके अंदर क्या था, इसके अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी वो क्या करती, वो कुछ एक लिस्ट बनाती, उस लिस्ट में कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के नाम डाल देती, समझ रहे हो आप, एक लिस्ट बनाती और लिस्ट के अंदर अनलॉफुल एसोसिएशंस के नाम डाल देती। एक बार किसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम अगर इस लिस्ट में आ गया तो अगर आप इस ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट के जो ये जो ये ऑर्गेनाइजेशन है इस, उसके अगर आप मेंबर हो तो ये क्राइम होगा यूएपीए के अंडर, ठीक है। और उसके साथ साथ और क्या चीज़ें हुई कि जो जिनके भी नाम थे, जिन जिन ऑर्गेनाइजेशन के नाम इस लिस्ट के अंदर थे, उन सब के यहाँ पे बैंक अकाउंट को ब्लॉक कर दिया गया ताकि पैसा वैसा लीगली तो ना निकाल सकें ये। और इन जो जहाँ जहाँ से ये काम करते थे, जिस जिस प्लेसेस को यूज़ करते थे, जिन जगहों को यूज़ करते थे, उन सबको कायदे से मॉनिटर करने के लिए यहाँ पे देखा जाने लगा, कायदे से कायदे से इनको मॉनिटर करा जाने लगा कि यहाँ से कोई ये ऐसा काम तो नहीं कर रहे हैं। इतनी बात समझ में आई। आगे बढ़ के बताते हैं आपको फैक्टर्स जो कि रिस्पॉन्सिबल थे बैन करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन को। Factor responsible for banning an organisation, क्या ऐसी वजहें होती हैं जिसकी वजह से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर दिया जाता है। तो देखिए, अगर आप ऐसा कोई काम कर रहे हो, ऐसा आपका ऑर्गेनाइजेशन कोई ऐसा काम कर रहा है जिससे हमारे भारत की, india की जो है वो सोवरेनिटी हर्ट हो रही है, मतलब उनकी आज़ादी को दिक्कत हो रही है, कोई भाईचारा, कोई इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम आ रही है, तो अगर ऐसा कोई काम कर रहे हो जो आप इन सब चीज़ों को हर्ट कर रहे हो तो आप जो है वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या आप कह सकते हो कि ये अनलॉफुल एसोसिएशन बनने की जो है वो राह में बहुत तेज चल रहे हो। दूसरी बात ये कि ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो कि india का जो इंडिपेंडेंट स्टेटस है, है ना, आप जानते हैं india एक आज़ाद कंट्री है, भारत हमारा एक आज़ाद देश है, तो अगर इस आज़ादी को कोई हर्ट करने की कोशिश कर रहा है तो भी ये वजह हो सकती है कि ऑर्गेनाइजेशन बैन हो जाए आने वाले वक्त में। तीसरी बात, organisation is causing enmity towards India, मतलब समझे, सपोज करो कि कोई दुश्मन है, यहाँ पे कोई शत्रुता दिखा रहा है india की तरफ, ठीक है, आप जो है दुश्मनी दिखा रहे हो india को लेके, तो भी ये वजह हो सकती है कि आपका ऑर्गेनाइजेशन बैन कर दिया जाए। इतनी बात समझ में आई क्या क्या फैक्टर्स होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं बैन करने के लिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को। उसके बाद बात करेंगे फर्स्ट शेड्यूल ऑफ यूएपीए। तो देखिए हमने <clears throat> पिछले के पिछले लेक्चर्स में बात करी थी इसी ही चैप्टर के कि कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसी भी होती हैं जिनमें फर्स्ट शेड्यूल के अंदर डाल दिया जा-, जाता है यूएपीए के अंदर, तो मतलब ये शेड्यूल में डिवाइडेड है। और ये फर्स्ट शेड्यूल जो यूएपीए का है उसमें मैं आपको ऐसे, अ, बोल के बता रही हूँ, आप समझिएगा, आपको अच्छा लगेगा। और, अ, कुछ ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनको फर्स्ट शेड्यूल के अंदर डाला गया है, जैसे कि अल कायदा, हमने पहले भी बात करी है कि अल कायदा जो है उसको डाल दिया गया है first schedule, uh, of UAPA act के अंदर। दूसरा जो है वो आपका बब्बर खालसा इंटरनेशनल हो गई है ना, कुछ आपको मैं बता रही हूँ और, अ, बहुत सारी की सारी काफ़ी सारी हैं, मैं लेकिन आपको कुछ बता रही हूँ, जैसे कि इंडियन मुजाहिदीन है ना, <clears throat> आपका, अ, जो है, अ, अ, आपका, अ, उसके जितने भी फॉर्म हैं इंडियन मुजाहिदीन के वो सारे के सारे, I S I S से काफ़ी फेमस है ये I S I S, अब हरकत उल मुजाहिदीन हो गया, हिजब उल मुजाहिदीन हो गया, या आपका कह सकते हो जैश ए मोहम्मद है ना, मैंने आपको बताया कई सारे इस बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, इसके बारे में भी जाना है कि कौन फाउंडर था कौन नहीं था, तो इसलिए मैं कह रही हूँ सारे पार्ट्स पढ़ कर आइएगा। जैश ए मोहम्मद हो गया, लश्कर ए तैयबा हो गया, काफ़ी फेमस हैं ये दोनों, खालिस्तान कमांडो फोर्स हो गई, liberation tigers of Tamil Eelam हो गए, मॉइस्ट कम्युनिस्ट सेंटर हो गए, या आप कह सकते हो यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट है, United Liberation Front of Assam है, Jammu and Kashmir Liberation Front है दो हज़ार उन्नीस वाला, और ये आपका जितना है ना ये National Socialist Council of Nagaland Khaplang है ना, N S C N K, उसके सारे फॉर्मेशन, इन सारे ऑर्गेनाइजेशन, तो ये सारा का सारा जितना भी है ये सब फर्स्ट शेड्यूल के अंदर आता है यूएपीए के। उसके बाद बात करते हैं हम एनआईए एक्ट 2008 के बारे में, और यहाँ पे कुछ बात करेंगे कि स्पेशल एनआईए कोर्ट के बारे में भी बात करेंगे। तो एनआईए का फुल फॉर्म क्या होता है, सबसे पहले हम लोग ये बात जानते हैं। तो एनआईए का फुल फॉर्म होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। अब ये कब लाया गया था ये एक्ट? ये लाया गया था दिसंबर 2008 में, पार्लियामेंट लेकर आई थी।
अब इस एक्ट के हिसाब से चीज़ें क्या हैं उस बारे में जानते हैं। तो एक्ट के हिसाब से क्या है कि देखिए इसका दोनों सेंटर भी हो, स्टेट भी हो, या पूरे पार्ट ऑफ द कंट्री में, किसी भी पार्ट ऑफ द कंट्री में या सेंटर में, ये आराम से ये पूरा पूरा इसका जुडिक्शन फैलता है, ठीक है, न्याय दे सकती है। जैसे कि आपका कोई आ, ऐसा कोई क्राइम हुआ है जिससे कंट्री की सोवरेनिटी या इंटीग्रिटी हर्ट हो रही है, है ना, वही वाली बातें हैं, है ना, कंट्री हमारी इंडिपेंडेंट है, आज़ाद है, किसी के अंडर नहीं आ रही है, तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये इसके अंदर आएगा। कोई बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, कोई हाईजैकिंग हो गई एयरक्राफ्ट की, शिप की, या किसी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन पे अटैक होना। तो हमने ये पिछले लेक्चर्स में भी बात करी है कि आखिरकार एनआईए का काम क्या है। अब आगे हम बताएँ तो देखिए कहने का ये मतलब है कि कई सारे कोर्ट को सेंटर ने नोटिफाई करा है कि अगर केसेस अलग अलग मान लीजिए स्टेशंस जो हैं, पुलिस स्टेशन जो है एनआईए के अंडर जो आ रहे हैं, भाई उनके अंदर अगर कोई भी केसेस ऐसे आते हैं इस तरीके के, तो यहाँ पे कोर्ट्स भी बनाए गए हैं जो कोर्ट जो है ऐसे केसेस को देखेंगे, क्या समझेंगे, क्या करना है क्या नहीं करना है। और किसके under, under section 11 and 22 of NIA act 2008। फिर समझिए जो एनआईए एक्ट है 2008 का, इसके सेक्शन नंबर 11 और सेक्शन नंबर 22 के अंदर यहाँ पे स्पेशल कोर्ट बनाने की बात करी गई है। सेंटर जो कि नोटिफाई करा गया है सेंटर के द्वारा कि स्पेशल कोर्ट बनाए जाएंगे अगर कुछ ऐसे केसेस हैं जो कि आपके कई सारे पुलिस स्टेशन के अंदर जो है जिनके बारे में जो है ऐसे कोई केसेस आए हैं कई सारे पुलिस स्टेशन के अंदर एनआईए के अंदर, तो यहाँ पे सेक्शन 11 और सेक्शन 22 ऑफ एनआईए एक्ट के तहत क्या होगा, स्पेशल कोर्ट बना के उसके लिए उस पर कार्रवाई की जाएगी। अब देखिए कोई भी अगर सवाल उठता है इन स्पेशल कोर्ट से, जो स्पेशल कोर्ट्स हैं जिन्होंने जो भी अपना राय दी है, जो भी अपना डिसीजन दिया है, अगर इनके डिसीजन पे अगर इनके डिसीजन पे कोई भी सवाल उठता है तो वो सवाल का जो जवाब है, आंसर कौन देगा, सेंट्रल, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे आंसर देगी। अब कौन जज रहेगा इन सारे कोर्ट्स का, वो भी सेंटर बताएगी, लेकिन सेंटर यहाँ पे डिस्कशन करेगी chief justice of the high court की, chief justice of the high court से जिस भी रीजन में ये मामला चल रहा है। सपोज करिए मध्य प्रदेश में अगर मामला चल रहा है तो मध्य प्रदेश के जो chief justice of high court होंगे उनसे यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट पहले डिस्कशन करेगी और उसके बाद जो भी स्पेशल कोर्ट बनाया जाएगा उसके लिए प्रिसाइड, जो भी प्रिसाइड उसको करेगा ये डिसाइड करेगी कौन प्रिसाइड करेगा। क्लियर है, इतनी बात समझ में आई? अब इनको सारी पावर दी गई है, है ना, आपका court of sessions under court code of criminal procedure 1973 के अंदर for trial of any offence. ठीक है, कोई भी ऐसा ऑफेंस अगर आ रहा है तो यहाँ पे कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 के अंदर इनको यहाँ पे पावर दी गई है कि आप इसकी सुनवाई कर सकते हैं। अब समझिए, इतना समझ में आया आपको? अब देखिए यहाँ पे जो जो ट्रायल्स हैं, जो ये सारे कोर्ट जो ट्रायल करते हैं वो डेली बेसिस पे करते हैं, मतलब डे टू डे बेसिस पे हो जाता है, सारे वर्किंग डेज में जो day day to day basis पे होता है काम। और यहाँ पे आ, मतलब ये है कि ये जो कोर्ट है ना, ये डिसाइड तो करेंगे ही करेंगे, डे टू डे बेसिस पे यहाँ काम चलता रहता है, है ना, इनके पास केसेस आया करते हैं। और अगर सेम केस सेम इंसान के ऊपर या सेम ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर कहीं और चल रहा है, लेकिन वो स्पेशल कोर्ट नहीं होना चाहिए, अगर कहीं और केस चल रहा है तो उससे ज़्यादा महत्वता इनको दी जाएगी, ये जो है वो यहाँ पे उस कोर्ट, उस केस को देख सकते हैं। क्लियर है? अब मान लीजिए इन स्पेशल कोर्ट ने कोई डिसीजन दिया, ठीक है, कोई इन्होंने जजमेंट दिया अपना या सेंटेंस दिया, ऑर्डर दिया, अगर उसके खिलाफ अपील उठाई जाए तो अपील कैसी होगी? तो अपील यहाँ पे ये हाई कोर्ट में आप कर सकते हो, समझे। And appeal from any judgement, sentence और order of an special court lies with the high court. आप आवाज जो ये अपील उठा सकते हो वो अपील जाके जो है वो हाई कोर्ट में कर सकते हो इनके ऑर्डर्स के खिलाफ। अब यहाँ पे अभी की मैं बात करूँ तो इस समय जो है वो करीब 38 स्पेशल एनआईए कोर्ट हैं और स्टेट गवर्नमेंट को भी यहाँ पे पावर दी गई है कि वो एक या एक से ज़्यादा स्पेशल कोर्ट अपनी स्टेट में जो है वो अपॉइंट कर सकती हैं। समझ में आई बात? <clears throat> आगे बात करते हैं क्या स्टेप्स लिए जाते हैं, लिए गए हैं ये टेरर फंडिंग को चेक करने के लिए, मतलब ये किस तरीके से टेररिज्म टेररिज्म को जो पैसा प्रोवाइड किया जा रहा है इसको कैसे चेक करेंगे, कैसे फंडिंग हो रही है, क्या हो रही है, इसको चेक करने के लिए क्या स्टेप्स लिए गए हैं, इन बारे में हम कुछ बातें जानते हैं। तो पहली बात तो ये कि देखिए कैसे आप, मतलब आप समझे ना कहने का मेरा क्या मतलब है, मेरे कहने का मतलब ये है कि किस तरह से आप इस पर रोक लगा सकते हो, किस तरह से आप पता कर सकते हो कैसे क्या हो रहा है, किस तरह से आप इसको कम कर सकते हो टेरर फंडिंग को, इसका कहने का मतलब ये है ना, चेक का मतलब ये नहीं है कि कितना पैसा गया। तो पहली बात तो ये कि आप एक ये टेरर फाइनेंसिंग को एक ऑफेंस घोषित कर दो, ठीक है, अब कर दिया गया है यूएपीए के अंदर कि अगर आप किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को पैसा प्रोवाइड करते हो तो ये एक क्राइम है, ये एक ऑफेंस है और इसके लिए आपको सज़ा दी जाएगी, तो इससे थोड़ी कमी आ सकती है। दूसरी बात, integrated action of security agencies with financial intelligence unit. आप ये क्या करना है कि यहाँ पे सब एक साथ मिलजुल के सबको काम करना है, जितनी भी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं सबको एक साथ मिलजुल के काम करना है ताकि इस पे और ज़्यादा कायदे से कमांड करा जा सके। डीमोनेटाइजेशन जो मोदी जी ने करा ही के देख ही लिया। चौथा है ना, improved safety features in new currency, जो नई करेंसी आए उसके अंदर सेफ्टी फीचर्स ज़्यादा अच्छे हों जिसके चलते फेक करेंसी ना जो है वो बनाई जा सके या मतलब ट्रैक कराया जा सके, है ना। अब ऐसा भी नहीं है कि 2000 नोटों के 2000 के नोट के बीच में चिप लगी हो, है ना, ऐसा भी नहीं हो रहा है। लेकिन हाँ ये है कि भाई सेफ्टी फीचर्स बहुत सारे होते हैं जिसमें माइन्यूट से माइन्यूट ऐसी चीज़ें प्रिंट करी जाएँ सो that कि अगर फेक करेंसी में उसको बनाना मुश्किल हो। उसके बाद क्या कर सकते हो, strengthening of P M L A in 2013 and 2018।
पी एम एल ए का मतलब होता है prevention of money laundering act. Clear है? तो इसको और मजबूत बनाया गया आपका 2013 और 2018 के अंदर। उसके बाद एक special combating finance of terrorism C F T cell बनाया गया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर 2019 में। उसमें क्या था कि भाई ये जो फाइनेंसिंग वगैरह होती है टेररिज्म को, उससे लड़ने के लिए, उसको रोकने के लिए एक नया सेल बनाया गया। तो ये सारी चीज़ें करी गई ताकि टेरर फंडिंग पे रोक लगाई जा सके। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ के बात करेंगे इंटरनेशनल कोऑपरेशन ऑन टेररिज्म के बारे में। ये किस तरह से होता क्या है कि भाई स-, सारे लोग मिलके टेररिज्म के ऊपर क्या, अ, कोऑपरेट करते हैं, आपस में क्या करते हैं, इस बारे में जानेंगे। वर्ल्ड लेवल पे क्या होता है। तो देखिए, मैंने आपको पार्ट वन पार्ट टू दोनों में ही ये बात बताई थी कि हर एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का जो, अ, अगर सोर्सेज बताएं तो पूरे वर्ल्ड में एक दूसरे से ज़रूर कनेक्ट होती है। आईएसआई जैश ए मोहम्मद को पैसा देगी या इंडियन मुजाहिदीन को ये सब देंगे, ठीक है। तो ये एक दूसरे से मिलके ही यहाँ पे सब एक तरह से लिंक के तौर पे ही पैसा ट्रांसफ़र होता है। तो india काफ़ी कोशिश कर रही है कुछ ऐसा बनाए कि भाई यहाँ पे इनके लिंक को तोड़ा जा सके। india क्या पूरा वर्ल्ड ही ऐसी कोशिश कर रहा है। और अगर मैं, अ, अ, आपका सिक्योरिटी काउंसिल की, यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल की बात करूँ तो india ने आवाज़ भी उठाई थी जैश ए मोहम्मद को लेके। ये जो आपका जैश ए मोहम्मद के जो मसूद अजहर हैं, है ना, तो मसूद अजहर साहब जो हैं, अ, इनको टेररिस्ट घोषित घोषित करा जाए, ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करा जाए। तो इस किताब में तो आपको बस इतना ही बताया गया है कि india ने आवाज़ उठाई थी और चाइना ने इसका अपोज करा था। सब लोग इसके साथ थे हमारे भारत के, लेकिन चाइना ने अपने वेटो का इस्तेमाल करके रोक, रोक दिया था कि मसूद अजहर को नहीं होने दिया था ग्लोबल टेररिस्ट। बट, बट बाद में ऐसा हुआ कि india के एफर्ट्स बेकार नहीं गए और यूएन ने मसूद अजहर को, जो जैश ए मोहम्मद के हैं, यहाँ पे मसूद अजहर को ग्लोबल टेररिस्ट का दर्जा दे दिया, मतलब करार करा गया। और इससे पता चलता है कि ठीक है, हालांकि चाइना ने कंसिस्टेंटली पूरी कोशिश करी कि हम ऐसे, अम, एफर्ट्स को रोक सकें, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और आखिरी में india और जो कंट्रीज़ india के साथ थी वो, अ, जीती और ऐसा, अ, जो है, अ, म-, अ, मसूद अजहर जो है वो ग्लोबल टेररिस्ट करार कर दिया गया। अब आइए <clears throat> कुछ बात करते हैं और देखिए बायलेटरल एंड मल्टीलेटरल इनिशिएटिव के बारे में, है ना। तो इंटरनेशनल लेवल की बात हो रही है ना, तो अब बात करेंगे कैसे इंटरनेशनली सब लोग मिलके जो है वो, अ, काम करते हैं। आपका बायलेटरल और मल्टीलेटरल क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं। तो बाय समझते हैं, बाय क्या होता है जब दो कंट्री के बीच की बात हो रही होती है, और मल्टी क्या होता है जब दो से ज़्यादा लोग हों, कई लोग हों। तो देखिए अब जब इंटरनेशनल लेवल पे टेररिस्ट को, अ, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से या टेररिज्म से लड़ने की बात होती है तो कई सारी कंट्रीज़ क्या करती हैं ना, कुछ ट्रीटीज़ आपस में कर लेती हैं, समझ लो, कुछ आपस में ऐसा कुछ अग्रीमेंट कर लेती हैं, कोई मेमोरेंडम साइन कर लेती हैं, है ना। तो ऐसा कुछ होता है, एक साथ मिल के काम करने की बात होती है जो कि india और कई सारी कंट्रीज़ के बीच में साइन हो, होता भी रहता है।
ताकि इसका मकसद मेन क्या होता है, टेररिज्म से लड़ना, ड्रग ट्रैफिकिंग से लड़ना, मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ना, या ये फेक करेंसी वाला जो हिसाब किताब होता है, ऐसे नोट्स जो बना के ले आते हैं इनसे लड़ना। तो इस ये से हम कहते हैं बायलेटरल और मल्टीलेटरल इनिशिएटिव। जब india किसी एक कंट्री के साथ या कई कंट्रीज आपस में मिल के यहाँ पे ऐसे इनिशिएटिव्स लेती हैं जो कि आगे फ्यूचर में टेररिज्म से फाइट करने के लिए काम आते हैं। नेक्स्ट बात आती है म्यूचुअल लीगल असिस्टेंट ट्रीटी के बारे में। तो ये क्या है समझते हैं। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है ना, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जिसे हम लोग एमएचए बोलते हैं यहाँ पे, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ये एक नोडल मिनिस्ट्री है, मतलब समझे, इनका काम यही है डील करना एमएचए का। अ, ये आपका अगर कोई म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस है ट्रीटीज़ की, क्रिमिनल मैटर में, क्रिमिनल मैटर में अगर कोई असिस्टेंस देनी है, लीगल असिस्टेंस देनी है, ट्रीटी वगैरह जो साइन हुई है उसमें लेके, तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर का काम है जिसमें आपस में सब मिलके म्यूचुअली काम करके, है ना, इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आपका प्रोसिक्यूशन करते हैं, ये क्राइम जो है वो जो है वो उससे प्रिवेंट करा जा सके, ऐसे मेजर्स लेने की जो बात होती है, समझ रहे हैं, कोई जुडिशियल दूसरे डॉक्यूमेंट्स हो गए या वारंट को इशू करना या मतलब कुछ भी किस तरीके से प्रॉपर्टी ऐसे टेररिस्ट हैं इनकी कॉन्फिस्केट करनी है, क्या क्राइम है क्या नहीं है, है ना, समझ रहे हो कैसे हम छीन सकते हैं इनकी प्रॉपर्टी या मतलब इनसे लॉस हुआ है उसे कैसे कवर कर सकते हैं, या क्राइम के इंस्ट्रूमेंट क्या है, इन सब के बारे में जो भी असिस्टेंट है यहाँ पे असिस्टेंस है वो एमएचए हमारी तरफ से लेती है और बाकी सबसे कोऑर्डिनेट करके चलती है। तो इससे क्या होता है, इससे ये फ़ायदा होता है कि सारी कंट्रीज़ आपस में मिलके, जैसे ट्रांस बॉर्डर टेररिज्म जो होता है, मतलब दो बॉर्डर के बीच में टेररिज्म, मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर्स में कि नेपाल का जो बॉर्डर है वो काफ़ी जो है वो ओपन है टेररिस्ट के लिए, क्योंकि भाई कोई वीज़ा वीज़ा की ज़रूरत नहीं, इधर से उधर आ जा रहे हैं, उधर से उधर चले जा रहे हैं। या म्यांमार बांग्लादेश वाले बॉर्डर, म्यांमार india के बॉर्डर पे, बांग्लादेश india के बॉर्डर पे, ये सब पे बॉर्डर पे भी काफ़ी ज़्यादा टेररिज्म होता है, समझ रहे हैं। तो ये सारे ये जो एग्रीमेंट्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ऐसे टेररिज्म को रोकने के लिए, ऐसे क्राइम्स को, ऐसे सीरियस ऑफेंसेस को रोकने के लिए। जैसे कि अ, मैं आपको बताऊं, वही चार पांच नाम है, घूम फिर के आप सुनते रहोगे, drug trafficking, money laundering, counterfeit currency, चार आप रट लो, smuggling of arms and explosive, ये सब आप रट लो भाई। ये क्या होगा भाई, यही आर्म्स, आर्म्स या बम वगैरह जो है इस, उसकी स्मगलिंग होगी, ड्रग की स्मगलिंग होगी, ये फेक नोट्स की स्मगलिंग होगी, यही सब स्मगलिंग होती है। इसको उस पर रोक लगाने के लिए बात है। और ये ट्रीटीज़ जो है ना india ने अभी तक बताएं तो अ, करीब थर्टी फोर कंट्रीज़ के साथ में ऐसा अभी तक india ने कर लिया है, अभी तो और बढ़ गया होगा, दो हज़ार उन्नीस के पहले की बात है। तो अब थर्ड इंटरनेशनल लेवल पे बात करेंगे तो joint working groups to counter terrorism. तो ऐसे कौन से लोग हैं जो आपस में मिल के यहाँ पे काम कर रहे हैं टेररिज्म पे रोक लगाने के लिए।
तो इसके अंदर भी ministry of external affairs, external affairs जानते हैं ना मिनिस्ट्री कौन सी है? तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यहाँ पे नोडल अथॉरिटी है, यहाँ पे ये जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स को सेटअप करने के लिए। उसमें कौन था? म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी में कौन था? ये थी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। यहाँ पे कौन है? यहाँ पे है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, ठीक है, joint working groups J W G की बात हो रही है, ठीक है। सेटअप करने के लिए इसको, ताकि यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रॉपर हर जगह सर्कुलेट हो और हम टेररिज्म से यहाँ पे छुटकारा पा सकें, इसको कम कर सकें। क्लियर है? अब यहाँ पे क्या होता है भाई, देखिए प्रॉपर जैसे आप समझ रहे हो ना, india दूसरे कंट्रीज़ के साथ में प्रॉपर इंफॉर्मेशन अपनी ट्रांसफ़र करता है और जानता है भाई वहाँ से इंफॉर्मेशन लेता है, तो आखिरकार क्या सोल्यूशन निकल सकता है इस बारे में पूरा डिस्कस होता है। नेक्स्ट बात करेंगे सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 2322 के बारे में। तो देखिए ये क्या है आखिरकार जानते हैं। देखिए दिसंबर की बात है, दिसंबर 2016 की बात है, 2016 की बात है, जब सिक्योरिटी काउंसिल ने खुद में ही क्या एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट करा था कि देखो अब से हम एक काम करेंगे, हम पूरे वर्ल्ड वाइड जो टेररिज्म इतना ज़्यादा बढ़ रहा है उस पर हम रोक लगाने की पूरी कोशिश करेंगे। मेन काम क्या था कि हमको इस टेररिज्म से लड़ना है, सबके साथ मिलजुल के काम करना है, समझ रहे हो। और यहाँ पे सबसे मिलजुल के काम करेंगे तो जितने भी चैलेंजेस हैं, जितने भी प्रॉब्लम है, उसे हम दूर कर सकते हैं और इन टेररिस्ट को जेल के पीछे भेज सकते हैं। हुँ? जो भी ये फॉरेन कंट्रीज़ में टेररिज्म फैलाते हैं उसके लिए हम इनको जेल में भेज सकते हैं। क्लियर है? <clears throat> मतलब एक बात समझिएगा, यहाँ पे ये चीज़ क्या थी, ग्लोबल लेवल पे यहाँ पे अगर कोई काम हो रहा है, अगर कोई टेररिस्ट ने किसी आ, मतलब अपनी कंट्री में कोई इल्जाम अंजाम दिया है किसी चीज़ को, जिस मतलब कंट्री ऑफ ओरिजिन में अंजाम दिया है या कहीं और अंजाम दिया है for the criminal activities in the foreign country, मतलब यहाँ पे अगर हो और कहीं और भी तुमने जो है वो अगर आ, आ, कोई आ, कांड ऐसा करा है और आप यहाँ हो तो यहाँ की सरकार भी दे सकती है सज़ा, ठीक है। तो अब इस बारे में कुछ बात और जानते हैं। तो ये रेजोल्यूशन क्या है, इसमें कुछ इशूज़ हैं रिलेटेड जो थे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को काउंटर करने के लिए, वो क्या है समझिएगा। The resolution deals with few issues related to counter terrorist activities. मतलब ये जो रेजोल्यूशन था ये हेल्प क्या कर रहा था कि ऐसे जो इश्यूज, कुछ इश्यूज सामने आ रहे थे ना कि ये जो टेररिज्म को कम करने के लिए, काउंटर करने के लिए क्या जो जो इश्यूज सामने आ रहे थे उसको यहाँ पे ये डील कर रहा था कैसे इन इश्यूज को हटाया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे कैसे हटा सकते हैं, अगर हम बायलेटरल या मल्टीलेटरल ट्रीटी का यूज़ करेंगे। समझिए यहाँ पे कि भाई अगर यहाँ पे कई सारी कंट्रीज़ का इन्वॉल्वमेंट होगा, हम्म, ऐसी कोई ट्रीटी होगी जिसमें कई सारी कंट्रीज़ इन्वॉल्व होंगे, तो क्राइम कहीं पे भी होगा तो एक जगह पे ये सारी कंट्रीज़ अगर एक जगह पे किसी ट्रीटी के अंदर खड़ी होती हैं, सारी एक साथ आती हैं, तो किसी भी कंट्री में अगर टेरर होता है, किसी भी कंट्री में कोई अटैक होता है, कुछ भी होता है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दूसरी कंट्री को देगा, ठीक है। अगर यहाँ भी हुआ है तो ये सारा इन्फॉर्मेशन डेटा एक जगह कलेक्ट होगा और ये चारों एक साथ मिलके इससे कॉम्बैट, इससे फाइट कर सकती हैं। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बायलेटरल और मल्टीलेटरल ट्रीटीज़ का होना, ठीक है। म्यूचुअली काम यहाँ पे हो सकता है, म्यूचुअली असिस्टेंस मिल सकती है, तो ये एक इशू से डील करता। दूसरा ये था कि इंटरनेशनल लेवल पे कोऑपरेशन साथ में भाई क्या है कि भाई जैसे कि इससे क्या होता कि भाई जितना भी जो जो ये टेररिस्ट से लड़ते हैं, जो फाइटर्स होते हैं, इनको एक जगह जगह भेजना, ठीक है, इनकी जो है एक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन जो है आपका टेररिस्ट को लेके, टेररिज्म को लेके, वो सब एक जगह इकट्ठा होना, समझ रहे हो आप। चाहे अब बदले में क्या है भाई, sharing of available information regarding foreign terrorist fighters including their biometric and आपका बायोग्राफिक डेटा इंफॉर्मेशन। अब भाई क्या है कि भाई चारों जगह पे मान लीजिए चार पाँच दस कंट्रीज़ हैं किसी ट्रीटी में आ रही हैं और टेररिज्म किसी दो कंट्रीज़ में हुआ तो क्या फ़ायदा होगा कि यहाँ पे उनका बायोमेट्रिक डेटा तो आ गया ना टेररिस्ट का, तो वो सारा डेटा सारी कंट्रीज़ में फैला, फिर सारे लोग क्या एक प्लान बना सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पर कि जो है इससे फाइट करा जा सके और कंट्रीज़ में ये दिक्कत ना आए। तो इसके लिए ये सोल्यूशन निकल सकता है, ये फ़ायदा हो सकता है। इस रेजोल्यूशन ने ये भी कहा, मतलब ये रेजोल्यूशन था सिक्योरिटी काउंसिल का, इसमें ये भी स्टेट करा कि यहाँ पे ये जो ये जो फाइनेंसिंग होती है ना टेररिज्म को जो पैसा प्रोवाइड करा जाता है ना, इसी को सीरियस क्रिमिनल ऑफेंस बनाया जा सके। समझ रहे हैं ना बात, समझ रहे हैं कि जो फाइनेंसर्स हैं इनको सजाएं मौत ही हो अगर जो है अगर ये पैसा प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा काम इस पैसे का होता है, पैसा नहीं होगा तो आर्म्स कहाँ से आएंगे, बम्स कहाँ से आएंगे, तो ये पैसा जो है वो इन तक ना पहुँच सके, इसलिए ये जो आपके ये कहा गया इस रेजोल्यूशन में, ये फाइनेंसिंग जो है टेररिज्म की, इसे ही सबसे बड़ा ऑफेंस घोषित कर दो ताकि पैसा ही ना पहुँचे। उसके बाद जो मल्टीलेटरल एजेंसीज हैं जैसे कि यूनोडीसी, आपका United Nations Offence on Drugs and Crimes, जो ऐसी मल्टीलेटरल एजेंसीज हैं या इंटरपोल वगैरह हैं, है ना, तो इनका रोल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनका रोल जो है अच्छा खासा इनको मायने दिए जाएं, समझ रहे हैं, तो इनका रोल बढ़ाया जाए। तो ये सारी चीज़ें थी जिनसे ये हुआ कि भाई इस रेजोल्यूशन में लिया गया कि भाई हम यहाँ पे ये सारे इश्यूज हैं इसे हम कैसे काउंटर कर सकते हैं। इतनी बात आपको समझ में आई आई होप। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। कहता है what is the concept of national counter terrorism centre, is it criticism justified? मतलब कि जो national counter terrorism centre NCTC का जो कॉन्सेप्ट है, ये क्या कॉन्सेप्ट है, ये जो इसका क्रिटिसिज्म है क्या वो सही है? आइए इस बारे में पहले हम जानते हैं कि आखिरकार क्या है, कॉन्सेप्ट कहाँ से निकल के आया, उस बारे में पहले जानते हैं। तो ये जो कॉन्सेप्ट था ये छब्बीस ग्यारह के बाद निकल के आया। छब्बीस ग्यारह के मुंबई अटैक्स हुए थे जानते हैं, उसके बाद कई सारे चेंजेस आए और ये कॉन्सेप्ट भी आया, और जहाँ पे कई सारी कई सारी इंटेलिजेंस या आप कह सकते हो ऑपरेशनल फेलियर्स देखने को मिले। देख रहे हैं मतलब इतने टेररिस्ट इतने बड़े लेवल पे आ गए, उन्होंने इतना भयानक हमला कर दिया मुंबई के अंदर, इतने लोगों की जान चली गई। तो इससे क्या पता चलता है? इससे यही तो है ना कि भाई हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी या जो जो समय जो सिक्योरिटी थी वो इतनी नहीं थी, और ये एक तरीके से इस सिक्योरिटी का फेलियर ही दिखा रहा है कि हम नाकाम हुए हैं। तो इसका मतलब है कि कितने लूप होल्स हैं, कितनी दिक्कतें हैं हमारे अंदर, समझ रहे हैं कि हम इस टेररिस्ट अटैक को रोक ही नहीं पाए। तो देखिए ये जो एनसीटीसी है ना, एनसीटीसी, ये आइडिया कहाँ से निकला है? ये आइडिया लेकर आए हैं उस समय के होम मिनिस्टर जिनका नाम था पी चिदम्बरम। पी चिदम्बरम इस आइडिया को लेकर आए थे। मामला क्या था? मामला ये था, इन्होंने कहा कि एक ऐसी बॉडी बनाएंगे, एक ऐसी बॉडी बनाएंगे जो एक ही जगह से, मतलब सिंगल पॉइंट पे सारे के सारे इन्हीं के पास काम होगा कि सारे के सारे जो टेररिज्म है इसे, ऐसे जो मेजर्स लेने हैं टेररिज्म को रोक लगाने के लिए, वो ये काम करेगी। और ये किस लाइन पे चलेगी? जैसे कि अमेरिका में है ना, अमेरिकन या ब्रिटिश बॉडीज जिस तरह से हैं कि भाई एक ही सिंगल बॉडी है वही सब कुछ देखती है, तो उस लाइन पे चलेगी। और एनसीटीसी को, मतलब ये जो मैंने आपको बताया ना नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर को, इसको क्या करा जाएगा, इसको आपका एडमिनिस्ट्रेशन जो है, जो आईबी का मतलब इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो कंट्रोल है उसके अंदर रखा जाएगा। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था। बट ये कॉन्सेप्ट जो था इसने बहुत सारे क्रिटिसिज्म झेले हैं ना। इन्होंने कहा भैया बहुत अपोज करा गया, किस बेसिस पे करा गया ये जानते हैं। तो पहली बात तो ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के हिसाब से जो लॉ एंड ऑर्डर होता है, आपने पढ़ा होगा, जो लॉ एंड ऑर्डर होता है वो स्टेट सब्जेक्ट होता है। मतलब जो स्टेट है, जैसे एमपी है या यूपी है या महाराष्ट्र है, तो वो स्टेट वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर खुद देखेगी। तो अगर हम लोग यहाँ पे एनसीटीसी के हाथ में पावर दे देंगे कि आप ढूंढिए, आप अरेस्ट कर लीजिए इंडिविजुअल्स को, है ना, जो भी, या आप अपनी अपनी खुद की अकेले की इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं प्रॉपर, और स्टेट गवर्नमेंट को इन्वॉल्व नहीं करेंगे, तो ये क्या हो रहा है, ये एक तरीके से स्टेट की पावर आप छीन रहे हो, ठीक है। और यहाँ से इसमें क्या होगा, स्टेट और सेंटर के बीच में फिर कॉन्फ्लिक्ट आएगा और बवाल शुरू हो जाएगा। तो एक तरीके से ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल है, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, उसके खिलाफ बैठ रहा था। दूसरी बात क्या थी कि जो ये था कि जो है पावर आप नहीं दे रहे हो इंटेलिजेंस एजेंसीज को कि वो भैया जो है जो प्रिंसिपल था of not granting the power of arrest to intelligence agencies has also been violated. मतलब इसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स हो जाती। अब इंटेलिजेंस एजेंसीज क्या थी, ये अरेस्ट नहीं कर सकती थी, तो इसमें क्या हो जाएगा कि इससे भी बहुत प्रॉब्लम थी कि भाई अरेस्ट ही नहीं करेंगे तो क्या मुंह देखने के लिए वहाँ पे खड़ी रहेंगी। उसके बाद तीसरा क्रिटिसिज्म ये था कि एनसीटीसी जो थी ये सारे ही चीज़ों को कैसे जो है वो डील करती, ठीक है, क्या इसके लिए आसान होता? इसके लिए पूरी प्लानिंग बॉडी की ज़रूरत होती है, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए होता है, कौन एग्जीक्यूट करेगा मामला, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के लिए एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और प्लानिंग को हमेशा अलग रखा जाता है किसी भी एग्जीक्यूशन से। जैसे आप देखते हो कि भाई काम अलग होता है, नीति आयोग अलग है, है ना, तो प्लानिंग वाला हिसाब किताब अलग होता है, तो प्लानिंग तो अलग करनी ही पड़ती। तो अगर एक ही जगह पे सब कुछ रख दोगे तो कितना टफ हो जाएगा इसको मैनेज करना। और चौथा पॉइंट पे इस बात पर क्रिटिसाइज करा गया कि यहाँ पे जहाँ पे भी ऐसा कोई ऑपरेशन लॉन्च करा जाए जहाँ पे आप सर्च करिए, मतलब ढूंढिए, प्रॉपर अरेस्ट करिए किसी भी मिलिटेंट को, तो ये भैया स्टेट पुलिस या लोकल हेल्प की, लोकल पुलिस की हेल्प लेना तो ज़रूरी है ना भैया। इन्वेस्टिगेशन में अगर हम बात करें, आ, किसी भी चीज़ में बात करें भाई, चाहे आ, आपको रास्तों की बात हो तो रास्ते एक सेंटर की एजेंसी थोड़ी ना जान पाएगी, वो तो स्टेट पुलिस की हेल्प लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। या ट्रांसलेटर की बात करें, अब तमिल के हैं, आप नॉर्थ के भेज दो उन बंदों को, क्या पता लैंग्वेज, सारी लैंग्वेज थोड़ी ना आती होंगी, तो लैंग्वेज इशू हो गया, मेडिकल एड हो गई, या भाई जो जो जिनको चोट लगी है ऐसा लोगों को भाई हैंडलिंग करना उनकी, है ना, वो ऐसे लोग हो गए, या कोई दूसरे लीगल इश्यूज हो गए, तो भाई ऐसा तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है स्टेट पुलिस को इसमें इन्वॉल्व करना, समझ रहे हैं। अब ये काफ़ी डिफिकल्ट होता बिना किसी लोकल पुलिस के, आप खुद भी सोचो ना भाई, अगर एक सेंटर की कोई एजेंसी है, मान लो वो नॉर्थ में रहती है, ठीक है, अब उसमें जितने भी लोग हो, लाख लोग हो, तो क्या सारे लोगों को तमिल की लैंग्वेज या बंगाली या गुजराती, हर लैंग्वेज थोड़ी ना आती होगी जो वहाँ जाके वो इन्वेस्टिगेशन कर लेंगे, और ना ही वहाँ के लोकल रास्तों के बारे में इतना पता होगा, तो वहाँ की स्टेट पुलिस की हेल्प लेना तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। तो इन सब बेसिस के उस पर क्रिटिसाइज़ करा गया था इस आ, आपका एन सी टी सी को, है ना, इस बॉडी को क्रिटिसाइज़ करा गया था। अब देखिए इसके अंदर एक बात और जानते हैं, बात यह है कि स्टेट पुलिस का रोल क्या होता है प्रिवेंट करने में, कंटेन करने में, इन्वेस्टिगेट करने में, और आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। आप ये बहुत ही कॉमन पॉइंट है, role of state police in prevention, containment and investigation can't be ignored. यही बात है, आप कॉमनली भी समझो इस बात को कि देखिए अगर आपके इलाके का कोई पुलिस वाला है, ठीक है, अब उसे पता होगा ना कि आपके इलाके के चोर कौन-कौन है, उसे ये भी पता होगा कि कौन सी गलियों से वो भाग सकते हैं, कौन सी ऐसी चोर गली है। अगर मैं आपसे कहूँ एक सेकेंड स्टेट का कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी आए और आपके स्टेट में उस इलाके में आके बात करे, ठीक है, अब किस वर्ल्ड को क्या किस लैंग्वेज में कहा जाता है ये भी नहीं पता उसे, गलियों का भी नहीं पता, चोर किस टाइम से कहाँ रहे वो भी नहीं पता, तो क्या ये इजी फीजिबल होगा इसी इसी बाहर से आई हुई एजेंसी के लिए पता लगाना चोर के बारे में? जी नहीं। सवाल का जवाब साफ है कि नहीं होगा। तो इसलिए स्टेट पुलिस का रोल आप इग्नोर नहीं कर सकते, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, अगर आपको फटाफट ऐसा कोई भी काम करना है तो बिना इन्वॉल्व करे लोकल पुलिस को, स्टेट गवर्नमेंट को, ये आसान काम है ही नहीं। तो समझ रहे हैं? तो जो फर्स्ट पर्सन होता है to reach the site of the terror attack वो कौन होता है? वो वहाँ की लोकल पुलिस होती है। भाई अगर यहाँ पे आपके आसपास कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी ब्लास्ट हुआ है, कोई भी ऐसा अटैक हुआ, तो आप किसको बताओगे? आप तो वहाँ के पास वाले पुलिस थाने को बताओगे ना, मोदी जी को डायरेक्टली तो फोन करोगे नहीं, या प्रधानमंत्री से तो कहोगे नहीं यहाँ पे अटैक हुआ है। पास वाली जो बॉडी है, जो पुलिस फोर्स है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाती है। वही जो आसपास भीड़ इकट्ठा हो गई है उसको भी हटाती है, जो लोग मरे हैं उनको भी उठा के अलग करती है, या जिनको चोट लगी है उनको भी अलग करती हैं, समझ रहे हैं ना। तो विटनेस वगैरह क्या है, या आप मीडिया को मैनेज करने की बात हो, उनके जो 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 लोग मर गए हैं उनके घर घर परिवार वालों को मैनेज करने की बात हो, तो ये सब का सब जो है वो वहाँ की आसपास की लोकल पुलिस ही देखती है। तो क्या ये आसान काम है कि हम लोकल पुलिस को बिल्कुल ध्यान ना दें और यहाँ पे डायरेक्टली अपने से ही सब कुछ इन्वॉल्व कर दे सेंटर? जी नहीं, ऐसा नहीं है। तो इसलिए आप इसका रोल बिल्कुल भी इन्वॉल्व बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते हो, बल्कि इनकी कैपेसिटी और अच्छी बढ़ाओ, इनको प्रॉपर वेपन प्रोवाइड करो, अच्छी से टेक्नोलॉजी दो, इनको प्रॉपर ट्रेनिंग दो, ताकि ये जो पास में अटैक होता है उसे और अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें। इतनी बात समझ में आई आपको? एक इसके अंदर एक और पॉइंट आता है, वो आता है unified control and effective coordination with state police. अब समझो, स्टेट पुलिस को इग्नोर मत करो, स्टेट पुलिस के साथ हाथ मिला लो। हाथ मिला के मिलजुल के काम क्यों नहीं करते? अगर एक साथ मिल के काम करोगे तो ये बहुत ही आसान होगा चीज़ों को और अच्छे से मैनेज करना, समझ रहे हो? यहाँ पे एक क्षेत्र राज नहीं है, फेडरल स्ट्रक्चर है, कई सारी स्टेट हैं, एक सेंटर है, तो आप अलग-अलग सबको एक स, आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि सिर्फ सेंटर ही सेंटर सर्वे सर्वा रहे। दूसरी, स्टेट्स का रोल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसी के साथ हो जाता है, समझ रहे हो? और अगर आप ऐसा करते हो कि भाई इकलौता इकलौता मैं ही करूँगा, तो ये लॉन्ग टर्म में बहुत दिक्कत दे सकता है। तो कोऑर्डिनेशन काफ़ी ज़रूरी है, अकेले अकेले कुछ नहीं करा जा सकता। तो इस वजह से यही एक रीज़न था कि एनसीटीसी वो सेंट्रलाइज अप्रोच ले रही थी कि सेंटर के हाथ में सारी पावर हो, और इसे एक्सेप्ट नहीं करा गया स्टेट के द्वारा, ठीक है। तो अब जो भी बॉडी लाई जाए, जो भी लाया जाए, उसकी एक बैलेंस्ड अप्रोच हो कि सेंटर और स्टेट दोनों मिल के काम करें, तभी यहाँ पे काम कुछ हो सकता है। कहानी को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कुछ चीज़ें, समझते हैं यहाँ पे कि आखिरकार अगर हमें टेररिज्म से लड़ना है तो हमें क्या प्रिपरेशन अपनी करनी होगी, किस तरह से हम टेररिज्म से लड़ सकते हैं, उस बारे में कुछ बातें जानते हैं। जैसे कि इसमें पहला आता है इंटेलिजेंस गैदरिंग। जितनी ये आपकी जितनी भी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, इन सब का एक साथ आना, इस बारे में भी हम आपको बताएंगे। उसके बाद ट्रेनिंग एंड ऑपरेशंस, ट्रेनिंग की तो काफ़ी ज़रूरत होती है। फिर एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करना और आखिरी में क्या करना, प्रोसिक्यूशन करना। तो आइए एक एक करके यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि ये चार चीज़ें आखिरकार हैं क्या। तो देखिए, सबसे पहले इंटेलिजेंस गैदरिंग की बात करी जाए तो देखिए, अभी स्टेट पुलिस हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी हो, ठीक है, ये दोनों ही काम यहाँ इस समय करती हैं। इस समय नाट ग्रिड मैंने आपको बताया है, सब कुछ बताया है, पहले के लेक्चर्स देख कर आइएगा। नाट ग्रिड और मैक, मैक का मतलब होता है मल्टी एजेंसी सेंटर्स, ठीक है, जो 26/11 अटैक के बाद इन दोनों को क्रिएट करा गया था। काफ़ी ज़्यादा ये आप कहते हो एडिशन में ये और काम कर रहे हैं।
जो इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है, या आपके जो अलग-अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से मिलती है या नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज से मिलती है, समझ रहे हैं, आपको समझाएं, बहुत बार बता चुके हैं लेकिन आपको फिर से एक बार रिमाइंड करवाती हूँ मैं कि मान लीजिए उनका वो कहाँ ट्रैवल करे तो वही पासपोर्ट, वीज़ा, ठीक है, वो कहाँ से आए हैं, कहाँ गए, उन्होंने कितना फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करा, कितना क्रॉस बॉर्डर इधर से उधर गए हैं लोग, समझ रहे हैं, फेक करेंसी की रिकवरी को लेके बात हो रही है, समझ रहे हो। तो आप ये सारी चीज़ें अगर एक साथ लेकर आनी, एक साथ करनी है, तो यहाँ पे ये चीज़ अगर आप, अगर आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन है तो आप एक बड़ा टेरर जो प्लॉटिंग हो रही है, जो प्लानिंग हो रही है, उसे रोक सकते हो, समझ रहे हैं। तो ये अभी नाट ग्रिड आया नहीं है, नाट ग्रिड आएगा तो फिर चीज़ें भी है, दिसंबर से शायद आने की बात है। नाट ग्रिड का मेन काम ही यही है कि एक जगह पे, मतलब कुछ ग्यारह एजेंसीज के हाथ में सारी इन्फॉर्मेशन होगी कि यहाँ पे एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में हर एक फील्ड की इन्फॉर्मेशन एक जगह पे मिल जाएगी, तो काफ़ी ईजी हो जाएगा फिर किसी के लिए भी पता लगाना कि आखिरकार प्रॉब्लम है कहाँ पे, क्योंकि ऐसे आप जाओगे वीज़ा कहाँ से होकर आया तो उसका पहले वीज़ा निकालना है, उसके बाद उसने कौन सा ट्रांजेक्शन करा, फिर आप बैंक जाओगे, हैं, फिर एयरपोर्ट गए, बैंक गए, उसके बाद वो कहाँ रुका तो फिर होटल गए, फिर आप जो है वो किधर से किधर आया वो अलग इन्फॉर्मेशन। ऐसा नहीं है, ये सारी इन्फॉर्मेशन को एक जगह जब कर दिया जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा पता लगाना और उसका सोल्यूशन ढूंढना। साथ ही साथ ये सब चीज़ें तो इम्पोर्टेंट हैं ही, लेकिन हमें जो जनता है, जो जनता है उसको भी पढ़ाना लिखाना काफ़ी ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है कि भैया अगर कोई टेररिस्ट आता है और उनके घर में शरण मानता है तो उनको इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि ये आदमी सही नहीं है, हमें इसे देने के बजाय पुलिस को कंप्लेन करनी चाहिए। तो सिविल सोसाइटी का एजुकेट होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मीडिया हो गई, कॉर्पोरेट हाउसेस हो गए, होटल वगैरह हो गए, ये सब लोग जो होते हैं ना, कहने को ये लोग भैया नॉर्मल हैं, बट यही इन्फॉर्मेशन देने में काफ़ी मददगार होते हैं। किस होटल में रुका, अगर वो पढ़ा लिखा है, उसको नॉलेज है चीज़ों के बारे में, तो प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देगा क्या हुलिया था क्या नहीं था, ठीक है, हाँ रुका, मुझे शक था। लोगों का पार्टिसिपेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, ये समझिएगा। सारे ही एज ग्रुप के लोग, बूढ़ा हो, जवान हो, कोई भी आदमी हो, औरत हो, सबको पता होना चाहिए कि किस बात पे शक है, ये आ, कौन आदमी था, कैसा लगता था, समझ रहे हैं ना। तो ये डर ना हो कि अब हैरेसमेंट हो जाएगा, है ना, या पुलिस ही हैरेस करेगी, भाई डर ना हो, वो खुल के अपनी बात कहें। इसलिए पुलिस को काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, है ना, और काफ़ी अच्छा ये तरीका हो सकता है टेररिज्म को कंट्रोल करने के लिए। क्लियर है? तो हमें इस बारे में लोगों को समझाना पढ़ाना काफ़ी ज़रूरी बन जाता है। तो हमने ये इंटेलिजेंस गैदरिंग के बारे में अच्छे से पढ़ा। फिर हम बात करेंगे ट्रेनिंग एंड ऑपरेशंस के बारे में। तो देखिए यहाँ पे आप देखते हैं आजकल भाई जो पुलिस है, पुलिस की फिटनेस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। कभी पेट ना निकला हो, वो जिनके पास जो आर्म्स वगैरह हैं वो इतने पुराने हैं कि ऑब्सोलीट हैं कि अगर टेररिस्ट आए तो वो अपनी वाली इतना मजबूत लेकर आए कि भाई एक्सचेंज कर लो। तो भाई ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको इक्विपमेंट दिए जा रहे हैं वो अच्छे हों, समझ रहे हो। सेंट्रल गवर्नमेंट एजेंसीज ने पिछले पाँच साल से अपनी जो है वो कैपेसिटी बिल्डिंग करना शुरू करी है, बट इम्प्रूवमेंट का यहाँ पे स्कोप अभी भी है और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, समझ रहे हैं। जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है इसका रोल क्या है कि भाई ये कोऑर्डिनेट करके चलता है, है ना, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की पुलिस के साथ में। बट अभी भी यहाँ पे बात करें तो बहुत सारी स्टेट में यहाँ पे आपस में मिलजुल के काम नहीं हो पा रहा है, मिलजुल के कमांडिंग नहीं हो पा रही है, समझ रहे हैं। यहाँ पे स्टेट के पास जैसा वो चाहते हैं उस तरह की कैपेबिलिटी उनके पास है नहीं कि भाई अगर आप चाहते हो कि भाई इस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को मार गिराना है आपको, तो आपके पास भी इतने औजार होने चाहिए ना कि आप मारो, सिर्फ सोचने से तो नहीं होगा ना। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी ज़रूरत है कि पूरे कंट्री में सेंट्रल एजेंसीज कोऑर्डिनेट करके चलें, समझ रहे हैं, आपस में स्टेट भी हेल्प करें, अलग-अलग कोई काम करने के बारे में ना सोचे, तभी यहाँ पे हम सक्सेस पा सकते हैं। अब यहाँ पे चार एजेंसी बनाई गई हैं, अभी मैंने बताया था creation of four more energy hubs, चार और एनर्जी हब्स बनाए गए, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, समझ रहे हैं, इंदिरा गांधी के बाद वाली बात है, सारा मैंने पिछले पार्ट्स में पढ़ाया है, प्लीज़ देख कर आइएगा तो थोड़ा आपको क्लियर रहेगा। तो चार और बनाए गए हैं एनर्जी हब्स, तो अभी हमें थोड़ा अच्छी पोजीशन है, लेकिन हमें और अच्छी पोजीशन इसके लिए करने की ज़रूरत है। फिर बात करते हैं इन्वेस्टिगेशंस के बारे में। तो देखिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बनी थी ना, तो नाम क्या कहता है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, मतलब इन्वेस्टिगेशन करने वाली बात है। तो ये बहुत ही अच्छी एजेंसी बनाई गई थी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, ताकि हमारी जो कैपेसिटी है, हमारी स्टेट पुलिस की जो कैपेसिटी है वो और अच्छे से स्टेट पुलिस हमारी काम कर सके। सारे केसेस, चाहे वो टेररिज्म के हों, चाहे वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के बीच में जो भी जो भी प्रॉब्लम आ रही है, तो इस वजह से ये इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर हो सके, समझ रहे हैं। तो इससे क्या होगा, एक आपको अच्छी तरीके से एक जगह डेटा मिल जाएगा कई सारे टेररिस्ट ग्रुप्स का, कई सारे टेररिस्ट नेटवर्क का, ठीक है, चाहे वो कंट्री के अंदर काम कर रहे हो, चाहे वो कंट्री के बाहर काम कर रहे हो, आपको एक प्रॉपर डेटा उसका मिल जाएगा। उसके बाद आखिरी इसकी बात करेंगे तो प्रोसिक्यूशन की बात करें, सारा डेटा हो गया, ठीक है, तो हमारे पास खूब सारा समय है कि हमें ये देखना है कि अब हमें करना क्या है, हम्म, और हमें क्या करना है, एक टाइम बाउंड जस्टिस सिस्टम हो, ये नहीं कि भाई कसाब की तरह रख दिया तो रख दिया टेररिस्ट को, कोई नहीं, ऐसा नहीं, इस पीरियड ऑफ टाइम के अंदर सब इन्वेस्टिगेशन करो और उसके बाद अगर गलत निकले तो उसको सज़ा दे दी जाए, समझ रहे हैं। तो फास्ट ट्रैक कोर्ट यहाँ पे स्टैब्लिश हो, ताकि यहाँ पे फटाफट से ट्रायल हो, फटाफट से जो है वो जो भी ये टेररिस्ट केसेस हैं इनको फटाफट से ख़त्म करा जाए, समझ रहे हैं। टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है कि बैठे वो खा रहे हैं और देश का पैसा भी खा रहे हैं। तो इतनी बात समझ में आई कि टेररिज्म के अगेंस्ट अगर हमें लड़ना है तो कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं। और चीज़, एक लास्ट टॉपिक इस पूरे चैप्टर का जानते हैं कि और मतलब सेकंड लास्ट जानते हैं कि और हम क्या और चीज़ें कर सकते हैं, आइए जानते हैं इसके बारे में और क्या करा जा सकता है। तो पॉलिटिकली अगर मैं देखूं तो देखिए, कंट्री के नेशनल इंटरेस्ट सुप्रीम होने चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज के लिए, देश को नहीं बेच देंगे, ठीक है, देश सबसे ऊपर होना चाहिए, नेशनल इंटरेस्ट सबसे ऊपर होने चाहिए। और अगर कई सारे आ, ऐसा कोई इशू आता है जो नेशनल इंटरेस्ट को लेके बात हो रही है तो नॉन नेगोशिएबल हो, उसके लिए कुछ जो है वो गुंजाइश नहीं, ये ऐसे इश्यूज़ को मीडिया में डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वोट बैंक पॉलिटिक्स के बेसिस पे या पार्टी लाइन पे ऐसे इश्यूज़ को नहीं डील करा जाना चाहिए कि आप बताइए क्या हम india को ये कर दें, नहीं। इसको सबसे पहले देश सुप्रीम है, पॉलिटिक्स बाद में है, सब कुछ चलाते रहना। देश को लेके कोई बात है तो अपने लेवल पे उस पर फाइट करिए और इसको बचाइए। तो पॉलिटिकली तो ये काम करना बहुत ज़रूरी है। बात करते हैं लीगल टर्म में क्या कर सकते हो। तो देखो लॉ इतने तेज़ बनाओ, हमारे पास हैं भी बहुत स्ट्रिक्ट लॉज हैं, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाओ कि मतलब तीन से चार महीने के अंदर जजमेंट मिल जाए, लटका के नहीं रखना है कि बाद में वो लटका सातों साल दसियों साल और उसके बाद वो छूट गया, समझ रहे हैं। पुलिस के पास भी लिमिटेड पावर्स हों टेररिस्ट के अगेंस्ट में, ठीक है, काफ़ी अलग अलग लॉज ना हो, है ना, मतलब आप समझ रहे हो डिटेंशन ऑफ पावर ये सिर्फ और सिर्फ चौबीस घंटे में हो दोनों केसेस में, यहाँ पे चौबीस घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने लेकर आओ, ठीक है। अब कोई बात अगर मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पे ज़रूरत पड़ जाती है पूरे नेशन वाइड, पूरे देश में कोई ऑपरेशन चलाना है अरेस्ट के बाद, ठीक है, तो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है ये कि भाई चौबीस घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रेजेंट करना या कोर्ट में लाना। तो हमें इस प्रोसेस को पूरा इम्प्रूव करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है कि भाई तीन से चार महीने के अंदर जो भी है इसको ख़त्म करो। जो भी जो भी हमारे जस्टिस सिस्टम में आप जानते हैं बहुत सारे लूप होल्स हैं। अब निर्भया के देखिए दोषियों को दोषियों को अब टेररिस्ट नहीं थे लेकिन गलत काम तो किया ही था ना उन्होंने, तो उनको कितने टाइम बाद सज़ा प्रोवाइड करी गई। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, फटाफट से यहाँ पे काम हो। जो लूप होल्स हैं, जो इतनी देर हो जाती है उसके चक्कर में जस्टिस मिलने में, तो वो यहाँ पे नहीं होने चाहिए, है ना। इतने इंपॉर्टेंट स्ट्रिक्ट लॉज हों कि डिले का ऑप्शन तो ख़त्म ही हो जाए, समझो। और जो फैमिलीज़ हैं ऐसे लोगों की जो टेररिज्म में हैं, ऐसी फैमिलीज़ को दूर ही रखा जाए इससे, क्योंकि टेररिस्ट आदमी को सपोर्ट करा जाएगा तो फिर उसकी फैमिली को न वाले न जाने वो सारी वर्ल्ड की पावर सपोर्ट करेंगी जो टेररिज्म को बढ़ावा देती हैं। क्लियर है? पुलिस की बात करें तो पुलिस में स्टेट पुलिस को मजबूत बनाने की ज़रूरत है। मतलब कैसे मजबूत बनाओगे आप स्टेट पुलिस को? उनको ट्रेनिंग प्रॉपर दो, उनको अच्छे से अच्छे आर्म्स, मतलब modern arms, modern equipment provide करो सर्वेलेंस के लिए, प्रॉपर वो देख सकें आखिरकार हो क्या रहा है नई नई टेक्नोलॉजी के चलते, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन कर सकें, प्रॉपर ऑपरेशंस उनकी वो कर सकें। ये उनकी मेनली ज़रूरत तो ये है। अभी आप देखते होंगे बहुत सारे स्टेट पुलिस के लोग हैं, पेट बाहर निकला हुआ है, आराम से खाते समोसे खा रहे हैं। नहीं, इनको प्रॉपर ट्रेनिंग दीजिए, प्रॉपर इनके फिट होने चाहिए कि मतलब अगर पंद्रह किलोमीटर भागना पड़े तो भाग लें, समझ रहे हैं। लेबोरेटरीज हमारे यहाँ फॉरेंसिक लेबोरेटरीज होने की बहुत ज़रूरत है, है ना। जैसे कि हमने देखा कोरोना वायरस के बाद हमारे मेडिकल वाला हिसाब किताब थोड़ा सा कमज़ोर था। क्लियर है?
साइबर क्राइम आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ये इसके अगेंस्ट चीज़ें जो है डील करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि साइबर नेटवर्क थोड़ा यहाँ ऐसा हमारी कंट्री का मजबूत हो कि अगर टेररिस्ट कुछ भी ऐसा काम कर रहा है तो वो पकड़ा जाए। क्लियर है? पुलिस के लिए बात बताई। उसके बाद मीडिया की बात करते हैं, तो मीडिया का रोल आप जानते हो बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल कितने सवाल भी उठ रहे हैं। फोर्थ पिलर है डेमोक्रेसी का एक तरीके से, जो दिखाता है वही समझते हैं लोग, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे जो डिबेट्स होती हैं, जो बहसबाजी होती हैं, वो पॉइंट ऑफ पॉइंट होनी चाहिए, नेशनल सिक्योरिटी के पॉइंट से होनी चाहिए। आलतू फालतू बातों पे इतनी देर तक डिबेट जो हुआ करती हैं वो ना हो, समझो। डिबेट कुछ ना कुछ तो इशू को लेके आती ही आती है। आप जानते हैं डेमोक्रेसी है, to the people, by the people, for the people, तो डिबेट्स तो होती ही रहेंगी। हम्म, जैसे कि मान लीजिए इशू था आपका सिमी, सिमी ऑर्गेनाइजेशन बैन हो गई थी ना, तो स्टूडेंट वाली स्टूडेंट इस्लामिक मैंने पार्ट वन में बताया है, प्लीज़ देख कर आइएगा अगर आपने नहीं देखा है तो। तो इसको लेके बड़ी बात चली थी कि सिमी को बैन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये वो है ना। तो अब नेशनल पॉलिसी का मैटर है, अगर नेशनल चीज़ों का मैटर है, नेशनल इंटरेस्ट का मैटर है, ठीक है, तो इसको फटाफट डील करना चाहिए। मतलब एक क्लियर मैटर नेशनल पॉलिसी का डिसाइड होना चाहिए नेशनल इंटरेस्ट के बेसिस पे, डिबेट के बेसिस पे नहीं कि सिमी को करना चाहिए नहीं करना चाहिए, जीत गए कि नहीं नहीं करना चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं। अगर ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे देश के लिए खतरा है उसको तुरंत बैन करो, बात खत्म करो, समझ रहे हैं? तो ये बात है। उसके बाद पब्लिक का रोल क्या है इस बारे में हम जानते हैं। तो देखिए पब्लिक, पब्लिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ाना लिखाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि उसको पता चले कि आखिरकार समाज में क्या हो रहा है, चाहे मेजॉरिटी हो चाहे माइनॉरिटी कम्युनिटीज हो। माइनॉरिटी मतलब माइनॉरिटी मतलब जो कम दे, जैसे मुस्लिम्स वगैरह, तो कोई भी कम्युनिटी हो उनको पढ़ाना बहुत ज़रूरी है और आपस में इनके जो है वो भाईचारा बहुत ज़रूरी है, समझ रहे हैं आप? ब्रदरहुड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक साथ ये लोग रहें और शांति से रहें, क्योंकि अगर आपस में लड़ाई करी तो बाहर वाला फ़ायदा बहुत ज़्यादा उठाता है। हुँ? आपका सिक्योरिटी अवेयरनेस बच्चों को ही पढ़ाएं, इन्वायरमेंटल अवेयरनेस के अंदर पढ़ाया जाए, सारे लोगों को बेसिक सिक्योरिटी के बारे में बताया जाए। अगर हम लड़ेंगे तो बाकी और लोग भी आ जाएंगे हमारे साथ और जो है वो बवाल करवाने के लिए। तो ये सब तो हम कर सकते हैं। अब इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक को समझते हैं कि what is the difference between terrorism, insurgency and Naxalism. अब आपने तीनों ही वर्ड पढ़े हैं तो आपको ये जानने की बहुत ज़रूरत है कि आखिरकार ये टेररिज्म, ये इंसर्जेंसी क्या होता है और ये नक्सलिज्म क्या होता है। ये तीनों ही वर्ड के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए टेररिज्म ये पूरा प्लान के साथ होता है, पूरी प्लानिंग होती है, पूरी तरह से ऑर्गेनाइज करते हैं, समझ रहे हैं कि मतलब हमें करना क्या है, किस तरीके से यहाँ पे आ, लड़ाई करवानी है, किस तरह से, अब चाहे वो पॉलिटिकली यहाँ पे करवाएं, चाहे वो रिलीजियस मामला हो, हिंदू मुस्लिम हो या कोई भी कम्युनिटी के बीच में हो, पूरे वर्ल्ड में कुछ अलग ही अलग होता रहता है, या कोई आइडियोलॉजिकल पर्पस हो, है ना, हमारी ये आइडियोलॉजी, हमारी ये सोच है, इस सोच के खिलाफ काम हो रहा है तो हम यहाँ पे अटैक करवा रहे हैं, समझ रहे हैं। तो डेफिनेशन टेररिज्म की अगर मैं बताऊं यहाँ पे तो देखिए ये सारा जो आपका जनरल टर्म में बताऊं तो डेफिनेशन जो टेररिज्म की है, इंसर्जेंसी और मिलिटेंसी की है और नक्सलिज्म की है, ये सारे डिफरेंट फॉर्म है टेररिज्म के ही, समझ रहे हैं ना। जो टेररिज्म है इसके ही डिफरेंट फॉर्म है, टेररिज्म, इंसर्जेंसी और नक्सलिज्म। यहाँ पे मेन मुद्दा क्या है कि ऐसा अटैक्स करवाना, लोगों के बीच में यहाँ पे शांति भंग करवाना, ठीक है, तो एक डिफरेंट फॉर्म ही है। फिर हम बात करेंगे इंसर्जेंसी के बारे में। आप जानते हैं इसी से ही निकल के आया है, लेकिन इसका मतलब क्या है कि armed struggle by a section of society with a view to overthrow the government. Insurgency का मतलब क्या है? नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी होती है ना, नॉर्थ ईस्ट में क्या उनका मेन मतलब होता है? मेन क्या होता है कि कुछ लोग यहाँ पे अपने हथियार उठा के खड़े हो जाते हैं और इनका मेन मतलब क्या होता है बवाल मचाने का कि जो सरकार है, सरकार को उस जगह से हटाना है, सरकार को फेंकना है उठा के वहां से। मतलब इनका मेन क्या है कि भाई इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे ये होता है कि यहाँ पे पब्लिक सपोर्ट होता है इंसर्जेंट्स को, पब्लिक सपोर्ट मिलता है इनको। जो लोग हैं नागालैंड के, मैंने आपको बताया नॉर्थ ईस्ट में बड़ा बवाल रहता है, उन्होंने नाइनटीन फिफ्टीज़ में आप कह सकते हो कि इंसर्जेंसी की थी कि हमको अलग करना है, हमको अपना देश चाहिए, देश चाहिए, देश चाहिए, ये सरकार हमें मंजूर नहीं, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे आती हैं। और आखिरी में नक्सलिज्म बता दें तो ये भी क्या है कि देखिए यहाँ पे ये लोग भी ऐसे लड़ाई दंगा करते हैं, एक ऐसे वायलेंट मेथड्स का यूज़ करते हैं ताकि जो कंट्री है, जो स्टेट है हमारी, उसमें स्टेबिलिटी ना रह सके, मतलब वो डी स्टेबलाइज हो जाए, समझ रहे हैं। मोस्टली यहाँ पे अगर मैं india के रेफरेंस पे बताऊँ तो यहाँ पे ये लोग चाहते हैं कि भाई सरकार को उठा के फेंक दें, है ना, कि भाई लो, लोग लड़ रहे हैं, मतलब पीपल गवर्नमेंट होनी चाहिए, यहाँ पे कोई हम पे रूल ना करे, ठीक है, हमारे लोगों की गवर्नमेंट होनी चाहिए, ऐसा करके जैसे आप देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी कुछ देखने को मिलता है। तो अगर हम आपको एक पाई चार्ट के थ्रू बताएं ना तो आप ऐसे ही देख सकते हो, ये देखिए टेररिज्म से ही यहाँ इंसर्जेंसी नक्सलिज्म का जन्म हो रहा है। और पाई चार्ट दिखाएं तो अगर ये मान लीजिए टेररिज्म है तो ये नक्सलिज्म है और ये दूसरा जो है वो इंसर्जेंसी, इसी के अंडर सब कुछ आ रहा है, सही है, डिफरेंट फॉर्म ही है एक तरीके से। तो बस यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाकी आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो और अपने लिए कई सारी perks भी ले सकते हो ज्वाइन बटन को प्रेस करके। कमेंट बॉक्स में अपना व्यू ज़रूर दीजिएगा। ये वीडियोस आपको फेसबुक पे भी देखने को मिलेंगे, sirf ias के नाम से पेज है, लाइक करके वहाँ भी देख सकते हैं। बाकी Twitter, Instagram, Telegram सबकी आईडी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझे कहीं पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for discussion. Have a wonderful day ahead. Take care.